नमस्कार दोस्तों, आज हम इलास्टिक बाडर बनाना सीखेंगे, इसे बनाना बहुत ही आसान है और बन कर ये फैलती नहीं है, सीधा उल्टा बनने वाला बाडर फैल जाता है और ये फैलती नहीं है, इसलिए इसका नाम इलास्टिक बाडर है, इसे बनाने के लिए आप पहला फंदा उल्टा बुनिए दूसरा फंदा उता लेजे तीसरा फंदा उल्टा बुनिए चौथा उता लेजे पाश्वा उल्टा उल्टा उता लेजे सात्वा उल्टा इस तरह एक फंदा बुना जाएगा और अगला उतारा जाएगा सारे विशम फंदे जो हैं उसको आप बुनते जाएए और जितने सम फंदे हैं उनको उतारते जाएए इस तरफ पूरी लाइन बना ले पीछे से सभी फंदे उल्टे बुने जाएंगे जो फंदे उतारे गये हैं और जो बुने गये हैं वो सारे फंदे पीछे से बुन लिये जाएंगे उल्टे बुनते हुए सारे फंदे आप उल्टे बुन लिजे अगली लाइन में जो फंदा बुना गया है उसे उतार लेजे और जो उतारा गया फंदा है उसे बुन लेजे यानि इस लाइन में दूसरा चौथा छठा ये बुना जाएगा और पहला तीसरा पांचवार ये उतारते जाएगे सारे सम नंबर के जितने सम संख्या वाले फंदे हैं वो बुन लिये जाएगे और विश्ण संख्या वाले सारे फंदे उता लिये जाएगे पीछे से सभी फंदे उल्टे बुने जाएगे अबीफंदे उल्टे बुन लेजे की पाच्वी लाइन पहली लाइन की तरह होगा यानी पहला फंद बुन लिये जाएगा दूसरा फंद उता लिये जाएगा और तीसरा फंद उल्टा बुन जाएगा दूसरा चोथा छठा ये इस क्रम के सारे फंदे उतारते जाएंगे और पहले तीसरे इस क्रम के सारे फंदे उल्टे बुनते जाएंगे हर सलाई में पीछे वाले फंदे उल्टे बुने जाएंगे नेक्स लाइन में फिर फिरने हुए फंदे उता लिया जाएंगे उतारे हुए फंदे बिन लिया जाएंगे यानि सामने की तरफ से जो फंदे बुने गया हैं अगली लाइन में अगली लाइन मतलब सामने की तरह वाली अगली लाइन में वो फंदे उता ले जाएंगे इसी क्रम में ये बनता जाएगा ये हमारा प्लास्टिक बाडल त्यार हो गया है ये देखने में बहुत ही सुन्दर लगता है इसे आप अपने स्वेटर में बनाएए अगर आपको मेरा ये डिजाइन पसंद पढ़ रहा है तो आप मेरे चैनल डिजाइन को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए औ और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए धन्यवाद